नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। Jharkhand के 24 जिलों में शुरू होगा खेलो इंडिया सेंटर। राज्य में खेलों के विकास के लिए एक और पहल की गई है। केंद्र सरकार की ओर से Ranchi में तीन एक्सीलेंस सेंटर और राज्य सरकार की ओर से छह खेलों के एक्सीलेंस सेंटर की शुरुआत होने जा रही है। इसके साथ अब Jharkhand के सभी 24 जिलों में एक खेलो इंडिया सेंटर की शुरुआत इसी सत्र से होने जा रही है। केंद्र सरकार की सफल योजना खेलो इंडिया के तहत प्रदेश के सभी जिलों में छह खेलों के केंद्र शुरू होंगे। Jharkhand सरकार के खेल विभाग की मॉनिटरिंग में एक केंद्र संचालित होंगे। इसके लिए खेल विभाग ने सभी जिलों में स्थलों का चयन कर लिया है। अधिकतर सेंटर उन स्थलों में है जहां पूर्व से आवासीय या डे बोर्डिंग सेंटर संचालित है अथवा वैसे स्थल जहां प्रशिक्षण के लिए मैदान की उपलब्धता है। इन केंद्रों के संचालन के लिए राज्य सरकार को भारत सरकार की ओर से प्रतिवर्ष प्रति सेंटर पाँच लाख रुपए दिए जाएंगे। इस राशि से कोच का मानदेय दिया जाएगा और खिलाड़ियों के लिए उपकरण की व्यवस्था भी की जाएगी। बता दें 24 जिलों में केंद्र के लिए 24 प्रशिक्षक रखे जाएंगे। इसके लिए खेल विभाग की ओर से प्रशिक्षकों की तलाश शुरू कर दी गई है। 17 जुलाई तक कोच के लिए आवेदन मांगे गए हैं। Cm Hemant ने Jharkhand को दी 206 एम्बुलेंस की सौगात। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने राज्य को आधुनिक सुविधा से लैस 206 एम्बुलेंस की सौगात दी है। 206 एम्बुलेंस में इक्यावन एम्बुलेंस एडवांस लाइफ सिस्टम मौजूद हैं और 131 बेसिक लाइफ सिस्टम शामिल हैं। पाँच मेडिकल मोबाइल यूनिट की भी शुरुआत मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने की, जिसके लिए स्माइल फाउंडेशन से एमओयू किया गया। इस कार्यक्रम के दौरान Cm Hemant सोरेन ने ममता वाहन ऐप, मुख्यमंत्री गंभीर बीमारी योजना और आयुष्मान ऐप की भी शुरुआत की है। साथ ही राज्य के अड़तीस दंत चिकित्सकों को सीएम ने नियुक्ति पत्र सौंपा। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने अपने संबोधन में कहा है कि आज स्वास्थ्य विभाग के इस कार्यक्रम में कई चीज़ें देखने को मिली है। Cm Hemant सोरेन ने कहा है कि एम्बुलेंस का संचालन नए ऐप के माध्यम से स्वास्थ्य सुविधा को सरल और बेहतर बनाने की कोशिश की जा रही है और राज्य के जन जन तक स्वास्थ्य सेवा पहुंचाने की ओर कदम कदम बढ़ाया जा रहा है। सदर अस्पताल में ब्लड स्टोरेज यूनिट का ऑनलाइन उद्घाटन। Jharkhand में मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने Ranchi के नामकुम से धनबाद समेत दूसरे जिलों में सदर अस्पताल में स्थापित ब्लड स्टोरेज यूनिट का ऑनलाइन उद्घाटन किया। इस दौरान धनबाद समेत अन्य जिलों के बेहतर काम करने वाले सरकारी और आयुष्मान के डॉक्टरों को सम्मानित भी किया गया। सदर अस्पताल धनबाद में 20 यूनिट का ब्लड स्टोरेज केंद्र खोला गया है। इस केंद्र का मुख्यमंत्री Hemant सोरेन Ranchi से ऑनलाइन उद्घाटन किया। बता दें सदर अस्पताल में civil surgeon doctor Alok Vishwakarma, अस्पताल के उपाधीक्षक डॉक्टर संजीव कुमार मुख्य रूप से मौजूद थे। ब्लड स्टोरेज यूनिट को आकर्षक तरीके से सजाया गया।
Ranchi में दिन दहाड़े गोली मारकर अकाउंटेंट की हत्या। राजधानी Ranchi में दिन दहाड़े गोलियों की तड़तड़ाहट से सुखदेव नगर का इलाका थर्रा उठा है। ताबड़तोड़ गोलीबारी में एक समय में Ranchi के चर्चित बिल्डर कमल भूषण के अकाउंटेंट संजय कुमार की हत्या कर दी गई। बता दें, बाइक सवार दो अपराधियों ने काफी दूर तक संजय का पीछा किया और मौका पाते ही लगातार पांच गोलियां मारकर वहां से फरार हो गए। पूरी घटना सुखदेव नगर थाना क्षेत्र स्थित गैलेक्सिया मॉल के सामने स्थित काली मंदिर के पीछे के इलाके में घटी है। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और मामले की जांच में जुट गई। सिटी एसपी शुभांशु जैन भी मौके पर मौजूद थे। जामताड़ा में साइबर फ्रॉड का भंडाफोड़, 16 लाख नकद के साथ पांच गिरफ्तार। साइबर अपराधियों के विरुद्ध चलाए जा रहे छापेमारी अभियान के तहत नारायणपुर व कर्माटांड थाना क्षेत्र से पांच साइबर आरोपियों की गिरफ्तारी हुई है। इस संबंध में एसपी मनोज स्वर्गियारी ने साइबर थाना में प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। उन्होंने कहा है कि सूचना मिली थी कि नारायणपुर व कर्माटांड क्षेत्र के साइबर आरोपी साइबर क्राइम जैसे घटना का अंजाम दे रहे हैं, जिसके बाद प्रशिक्षु आईपीएस राकेश कुमार के नेतृत्व में एक टीम का गठन कर छापेमारी कराया गया। बता दें, सबसे पहले टीम ने कर्माटांड थाना क्षेत्र के सतुआटांड निवासी रियाज अंसारी, सियाटांड गांव के विनोद मंडल व शंभूनाथ मंडल को गिरफ्तार किया। dumka के फौजदारी दरबार में दूसरे दिन इकतीस हजार श्रद्धालुओं ने किया जलार्पण। विश्व प्रसिद्ध राजकीय श्रावणी मेला महोत्सव 2023 के दूसरे दिन बुधवार को इकतीस हजार महिला पुरुष कांवरियों ने बाबा का जलाभिषेक कर स्पर्श पूजा किया। ब्रह्म मुहूर्त में करीब दो बजकर तीन पर मिनट पर मंदिर का पट खुला। सरकारी पूजा के बाद साढ़े चार बजे से हर हर महादेव, जय बाबा फौजदारीनाथ, बोलबम आदि के जयघोष से पूरा मंदिर परिसर गूंजमय रहा। श्रद्धालुओं ने बाबा पर जलार्पण शुरू किया। कांवरियों को पुलिस बलों ने कतारबद्ध तरीके से मंदिर गर्भगृह में प्रवेश कराया। कांवरियों की कतार संस्कार मंडप होते हुए शिवगंगा पिंड तक ही सिमटी रही। संध्या बेला में आधे घंटे तक के लिए मंदिर का पट बंद हुआ। इसके बाद जलार्पण का जो सिलसिला आरंभ हुआ वह देर शाम तक चलता रहा। गिरिडीह में नकली शराब फैक्ट्री का खुलासा। गिरिडीह के सरिया प्रखंड के कैलाटांड गांव में गुप्त सूचना के आधार पर बुधवार को गिरिडीह एक्साइज टास्क फोर्स की टीम ने नकली अंग्रेजी शराब बनाने वाले फैक्ट्री में छापा मारा। यह कार्रवाई दोपहर तीन बजे से लेकर शाम छः बजे तक चली। लगभग तीन घंटे तक चली इस छापेमारी में 700 पेटी इंपेरियल ब्लू शराब, भारी मात्रा में कच्चा स्प्रिट, ड्राम में बना हुआ शराब, स्टिकर, खाली बोतलें व कई ब्रांड के रैपर आदि जब्त किए गए। सरिया एसडीएम कुंदन कुमार ने बताया है कि इस फैक्ट्री को देखने से सब आश्चर्यचकित रह गए कि इतने बड़े पैमाने पर इस प्रकार के अवैध फैक्ट्री का संचालन कैसे किया जा रहा है।
देवघर के जसीडीह आयरन फैक्ट्री में मजदूर की मौत पर हंगामा। देवघर स्थित जसीडीह थाना क्षेत्र के मनिकपुर इंडस्ट्रियल एरिया अंतर्गत लोहे गलाने वाले factory MP mining and industries limited में बुधवार को भट्टी तेज आवाज के साथ फटने से एक मजदूर की मौत हो गई। वहीं एक अन्य मजदूर गंभीर रूप से घायल हो गया। बताया गया है कि काम करने के दौरान ब्लास्ट होने से लोहे का लावा गिरने से जमुई जिला अंतर्गत झाझा थाना क्षेत्र के छापा गांव निवासी रामानंद पासवान की मौत हो गई। वहीं रांगा गांव निवासी संतोष यादव गंभीर रूप से घायल हो गया है, जिसे इलाज के लिए सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां डॉक्टरों ने बेहतर इलाज के लिए बोकारो रेफर कर दिया। संतोष की स्थिति नाजुक बनी हुई है। खूंटी जिला में सपनों की उड़ान बैच शुरू। आकांक्षी जिला कार्यक्रम के तहत सपनों की उड़ान कार्यक्रम अब खूंटी जिला अंतर्गत कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय कालामाटी के साथ साथ कारा में भी चलेगा। कालामाटी में सपनों की उड़ान कार्यक्रम का चौथा बैच और कारा में पहले बैच की शुरुआत हुई है। बुधवार को उपायुक्त शशि रंजन ने इसकी शुरुआत किया। इस दौरान उन्होंने कहा है कि छात्राएं हमेशा बेहतर शिक्षा की दिशा में अग्रसर रहें, एकाग्र होकर तैयारी करें, अपनी क्षमता को बढ़ाएं और रूटीन बनाकर सुचारू रूप से पढ़ाई करें। डीसी ने कहा है कि जीवन की चुनौतियों को अवसर में बदले। सपनों को उड़ान अभियान का उद्देश्य सुदूरवर्ती गरीब आदिवासी छात्राओं का उज्जवल भविष्य सुनिश्चित कराना है। इस दौरान उन्होंने कई टिप्स भी दिए हैं। बताया गया है कि जिले के सभी कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय में ऐसे बैच शुरू किए जाने का प्रयास किया जाएगा। धनबाद के कोल डंपिंग क्षेत्र में दो गुटों में भिड़ंत, छह लोग घायल। धनबाद के बस्ता कोला कोल डंपिंग क्षेत्र में ट्रक लोडिंग में वर्चस्व को लेकर बुधवार को संयुक्त मोर्चा और जनता श्रमिक संघ के समर्थकों के बीच भिड़ंत हो गई। दोनों ओर से जमकर मारपीट और पत्थरबाजी होने लगी। इस दौरान आधा दर्जन लोग घायल हो गए। भिड़ंत के दौरान कोल डंप में दो दर्जन राउंड से अधिक फायरिंग भी हुई है। हालांकि बाद में धनबाद पुलिस ने कड़ी सुरक्षा के बीच तीन ट्रक लोडिंग का कार्य संपन्न कराया। इस घटना के बाद से लोडिंग पॉइंट पर दहशत का माहौल बना हुआ है। श्रावणी मेला में श्रद्धालुओं की सुरक्षा के लिए सीआरपीएफ, एनडीआरएफ व महिला बटालियन तैनात। Jharkhand के देवघर में स्थित बाबा बैद्यनाथ धाम द्वादश ज्योतिर्लिंग में एक है। यहाँ एकमात्र ऐसे ज्योतिर्लिंग है जो शक्तिपीठ भी है, यानी एकमात्र ऐसा धाम जहाँ शिव और शक्ति दोनों एक साथ विराजमान हैं। इसे शिव और शक्ति का मिलन स्थल भी कहा जाता है। कहते हैं कि बाबा धाम आने वाले भक्तों की सभी मन्नतें जरूर पूरी होती है। यहाँ मनोकामनाएं पूरी होने के कारण मंदिर में स्थापित शिवलिंग को कामना लिंग भी कहा जाता है। बता दें, सावन के महीने में बिहार के भागलपुर जिला में स्थित सुल्तानगंज की उत्तर वाहिनी गंगा से भक्त गंगा जल लेकर कांवरिया उठाते हैं और बोल बम बोल बम करते हुए पैदल देवघर तक 107 किलोमीटर की कांवड़ यात्रा करके देवघर स्थित बाबा धाम में बाबा बैद्यनाथ का जलाभिषेक करते हैं। इस दौरान भक्त सात्विक भोजन करते हैं और दिन रात बाबा की भक्ति में बिताते हैं।
Jharkhand में सामान्य से कम बारिश के कारण नहीं हो पाएगी 15 जुलाई तक रोपनी शुरू। खूंटी में इस वर्ष भी खरीफ की फसल पर संकट मंडराता नजर आ रहा है। अनुमान लगाया जा रहा था कि जिले में 15 जुलाई से रोपनी का काम शुरू हो जाएगा, लेकिन बारिश की तिथि ने अनुमान को विफल कर दिया है। अब तक अधिकांश किसानों ने बिचड़ों के लिए भी खेतों में बीज तक नहीं डाला। मानसून के आगमन के बाद हुई बारिश का पानी गर्मी के तेज धूप से प्यासी खेतों में सूख चुका है। जून महीने में जिले में 133.7 मिलीमीटर औसत बारिश हुई, जबकि सामान्य वर्षपात एक सौ बानवे पॉइंट दो जीरो मिलीमीटर बारिश होनी चाहिए थी। इधर जुलाई महीने में छः दिन बीत गए हैं। जुलाई में जिले की सामान्य वर्षपात तीन सौ चौंतीस मिलीमीटर है, जबकि छः दिनों में मात्र तीन पॉइंट नौ मिलीमीटर बारिश हुई है। Jharkhand में राजद लोकसभा की चार सीटों पर लड़ने को तैयार। 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए सभी पार्टियां ने तैयारी शुरू कर दी है। Jharkhand में भी महागठबंधन के दल ये कोशिश कर रहे हैं कि लोकसभा की किन सीटों पर वे लड़ेंगे वह पक्की हो जाए, ताकि वहां अपने हिसाब से तैयारी में जुट जाएं। इसे देखते हुए राजद ने Jharkhand में चार सीटों पर अपनी दावेदारी की है। माना जा रहा है कि इस मामले में लालू प्रसाद यादव आखिरी फैसला लेंगे। अग्निवीर रैली में बढ़ चढ़कर भाग ले रहे Jharkhand के युवा। मोराबादी मैदान में आयोजित सेना की अग्निवीर भर्ती रैली में Jharkhand के युवा बढ़ चढ़कर भाग ले रहे हैं। यह भर्ती रैली एक से नौ जुलाई तक Ranchi के मोराबादी में चलेगी। मिली जानकारी के अनुसार एक से पाँच जुलाई तक अठारह जिलों से बासठ सौ अभ्यर्थियों ने अग्निवीर रैली में हिस्सा लिया है। गुरुवार को पाँच जिलों हजारीबाग, रामगढ़, साहेबगंज, पाकुड़ और लातेहार के अभ्यर्थी ने रैली में हिस्सा लिया। इस भर्ती रैली में सिर्फ पुरुष अभ्यर्थी भाग ले रहे हैं। इसमें वैसे अभ्यर्थी शामिल हो रहे हैं जो सेना द्वारा आयोजित ऑनलाइन परीक्षा पास कर चुके हैं। इस बार सबसे ज़्यादा Ranchi के अभ्यर्थियों ने भर्ती रैली में हिस्सा लिया है। Ranchi के बाद हजारीबाग और पलामू के अभ्यर्थी हिस्सा ले रहे हैं। Jharkhand में अब संविदा पर कार्यरत महिला कर्मियों को मिलेगा मातृत्व अवकाश। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने संविदा के आधार पर नियुक्त महिला कर्मियों को मातृत्व अवकाश से संबंधित प्रस्ताव पर स्वीकृति दे दी है। अब संविदा पर नियुक्त महिला कर्मियों को मातृत्व अवकाश का लाभ प्राप्त होगा। मालूम हो कि पूर्व में संविदा पर नियुक्त महिला कर्मियों को मातृत्व अवकाश का लाभ देने का प्रावधान नहीं था। यह मामला जब मुख्यमंत्री के संज्ञान में आया तो उन्होंने संविदा पर नियुक्त महिला कर्मियों को मातृत्व अवकाश देने की स्वीकृति प्रदान की है। करीब पाँच महीने पहले वित्त विभाग ने इस पर अपनी स्वीकृति दी थी, जिसके बाद सीएम ने यह बड़ा फैसला लिया है। धन्यवाद।